तीन दिन, तीन तितियां, तीन बार, तीन नक्षत्र, तीन घड़ी, तीन पल, जिसमें बाबा शूल भी धारण करते हैं, और शूल अकेले धारण नहीं करते हैं, जो धतूरा होता है, धर्शन करें, धतूरे के काटे काटे सा होता है, धतूरा, तो धतूरे के साथ में बाबा सुस्राल में तो सुस्राल में दुख देखा सुस्राल में भी दुख देखने के बाद में भी पती को बहुत कुछ काम खुलवाया बहुत धंदे खुलवाया नोकरी लगवाई पर वह पती बार बार चोड़ करा गया बार बार तकली भोग रहा है बार बार कश्ट भोग रहा ये तीन घड़ी, तीन अपल, तीन नक्षतर, तीन समय, तीन दिन में, जो शूल मुझे समरपित करता है, उसके जीवन से मैं शूल हठा देता हूँ, वो तीन दिन लिखें स्कंद पुराणा, महाराज, बेसाक महिने में, जो प्रदोश आती है, बेसाक के महिने में, बहुत ध्यान से सुनना भाई, जो अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हों, परिशान हो गए हों, कष्ट में जीवन जी रहे हों, बहुत दुखी हो गए हों, उनके लिए यसकंद पुराणा का चरित प्रफिर मिले ना मिले, अप्रेम से सुनने, आउस, पहला बेसाक महिने की प्रदोश, चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो, चाहे रविवार की हो, सोंबार की हो, मंगल की हो, बुदभार की हो, गुरुवार की हो, शुकरवार की हो, शनिवार की हो, कोई विवार की हो, प उस समय पर सूरी के डुबन के तुरंत बाद बाबा को धतूरे के साथ में बेल पत्री ना चड़ाते हुए बेल पत्री के व्रक्ष के साथ काटे बाबा के शिवलिंग पर समर्पित करे जाते हैं महराज अपनी जिंदगी में अर्चनों को हटाने के लिए पिर आप जिस इशाख मास की प्रदोश दूसरा शिवरात्री के दिन मध्यान के महराज battle जो बड़ी शिवरात्री होती है मागती बड़ी शिवरात्री के अंतर्गत म淫्यान का समय दोंपाहर के 12 बृए फिर कोई भी दिनों आरा सि जिए दिन पड़ रही हो उस दिन भी धतूरे के साथ बाबा को साथ काटे बेल पत्री के बरफच समर्पित होते हैं मारा इसमें आप यह वाले जो काटे हैं जो शिवरात्री के दोपहर बारावज़वाले हैं अगर कोई मदीरा पीने वाला हो वैसन में टूबने वाला हो कोई जुना खेलने वाला हो कोई गलत वैश्य व्रत्ती करने वाला या अपने मार्गत से विचलीत कोई व्यक्ती है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से प्रगटा हुआ बेल का व्रत्च है जो स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुंबार पड़े जो भी पड़े स्रावन के महिने का जो दूसरा सुंबार होता है उस दूसरे सुंबार में रात्री के समय पर अर्थाक, शास्त्र, अब घड़ी और पल का इसमन करेंगे तो रात्री के बजेंगे दस से बारा बजे मारे, दस से बारा के बीची धतूरे के साथ बाबा कुछ शूल समर्पित होता है महारत ये भी हमारी बांधाओं को, हमारी तकलिफों को वेपार वेशाय के लिए, नौकरी सर्विस के लिए बहुत सारे एक्जाम में आप वेट लिए गवर्मेंट एक्जाम के लिए वेट लिए नहीं हो रहा, ये तीन बार मेरे शंकर को बेलपत्री के ब्रक्ष के शूल समर्पित होते हैं उसका आनंद पाना और उससे अपने को सुप्राप्त करता कि बाबा बोलेनार जी के नए नशुरू से जो प्रगट हुआ वो रुद्राक्ष का पोदा है माता पारवती के नए नशुरू से सब्सक्राइब करें हमारा चैनल पाइस्तुख्यक्ष वह महेश उमा उमार महेश का चरित्र है कि उमार महेश का प्रागट हुआ उमार महेश जब दोनों आनंद में विवहर होकर जब चलते हैं और दोनों के बेठने से तप मुद्रा से जो पोधा उत्पन होता है वो शमी का पोधा शमी के पोधे में भी खाटे शमी के विरक्ष में भी खाटे तो पारवती जी इसकंद पुराण में प्रिश्न कर रही है भोले नाची से कि प्रभू मुझी ये बताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आया है थोड़ा सा माता हूं मेरी जीजी हों आपको थोड़ा बुरा तो कि शिवजी जिस रुद्राच को उत्पन कर रहे है उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली है उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बेल पक्र उसमें भी शूलता है तो भागवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझे तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूले लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कहिए प्रभू मैं सुनने के लिए तयार हूँ आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बस अंतर इतना है नारी का जो सभाव होता है इस तरीका जो सभाव होता है उसके हिर्दाएं में छोटी छोटी बात के शूल बहुत होते हैं देठाणी ने ये कर दिया देवराणी ने ये कर दिया तुमारी मम्मी ये बोल दी तुमारे पापा ने ये कर दिया तमारी बेहनों ने ये कर दिया, तमारे भाई ने ये कर दिया, तमारे रिष्टदार ने ये बोल दिया, ये ये नारी के लिए तर ये शुल्ता रहती है, तब पारवती जी बोली कि जितना अत्ता आपने करा, उतना अपने करा, और जितनी साधना आपने करी, उतनी साधना मे करी फिर समय शूलता कहां से आ गई भगवान शुद बोले बद पारवती बात इतनी सी है कि जब मैं आराधना करने बेटता हूं तो मेरी दृष्टी में सम्मुख में कुछ नहीं होता कि कौन ने क्या करा है कौन ने क्या वोला है कौन क्या कर रहा है उससे मुझे मतलब नहीं पर पारवती जब तू अराधना करने भी बेटती है न तो तेरी चित्त ब्रत्ती में कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में कोई शूल आई जाता हूं कई माताओं की आदत देखी साथ भगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूलता भरी हूई है महाराध बताओ इतने सारे भगवान इकट्टे कर लिये मैंने बोला तब उसे कि वहां रख ले थी बताओ इतने सारे यहां पर लाकर रख दिया अब इसकी स सोई घर में गई भगवान का भोग लगाने के लिए तो उसमें भी शूलता आ गई इतने घंटों से मैं समान दोंडरी फिरीज में मिली नीरा में रख्ये गई थी बगवान जाने कहां चले गए बगवान उंको वस्त्र पिना रही है तो शूलता है आलमारी का ड्राज खोल तब करो साधना करो भक्ती करो उसमें शूलता नहीं होना चाहिए पारवती जी ने कहा बोलेना तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बिलपत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र के रूप में पद्म पुरान इसकंद पुरान लिंग प छांत पुरान ये सारी कुराने बर्णन करती है कि मेरा ये बेलपत्र का सुरूब आप धारण नहीं करेंगे इस्में शूलता है बहगवान करते नहीं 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 धारण तो करूँ गा पर शूल धारण नहीं करूगा मैं शूल दारण नहीं करना है मतलब बेल पत्री में है जो काटे लगे रहते हैं बेल पत्री की उस गाली के अंदर जो काटे शूल रहते हैं भगवान शुव दारण नहीं करते है आप उस बेल पत्री को आप बड़े प्रेम से आनंद से पत्ते को निकाल लीजिए, तोड़ लीजिए, उतार लीजिए और फिर भगवान को वो प्रेम से समर्पित करो तो भगवान शिकार करना पर भोले ना ये बेलपत्तरी का जो वरच्छ है मेरे नएन अश्रू से उत्पन हुआ है मेरे द्वारा उत्पन हुआ है फिर तो इन काटों की कोई महत्वता ही नहीं है इन शूल की कोई महत्वता नहीं है आरवती केवल तीन दिन ऐसे रहेंगे तीन बार ऐसे रहेंगे तीन इत्हियां ऐसी रहेंगी तीन समय ऐसा रहेगा जिस समय पर तेरे द्वारा निरमित शूल को वी शिव धारण करेगा और जगत का तल्यान करेगा